फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि 11th bipartite सेटलमेंट के अंतर्गत एक न्यू स्कीम इंट्रोड्यूस हुई थी, that is PLI, यानी कि परफॉर्मेंस लिंक्ड scheme. और इस स्कीम के तहत एम्प्लॉइज को इंसेंटिव मिलना था, यानी कि चार कंडीशंस लगाए गए थे। उन चार कंडीशंस में बैंक का परफॉर्मेंस यानी बैंक की प्रॉफिटेबिलिटी जैसी होगी, यानी operating profit and net profit both, उसके हिसाब से उन्हें इंसेंटिव दिया जाएगा। इस हिसाब से ये था कि अगर 5% से कम Y to Y O operating profit होता है तो कुछ नहीं मिलना था, 5 से 10% अगर होता है तो 5 डेज का इंसेंटिव मिलना था, और अगर 10 से 15% के बीच में होता है तो 10 डेज का, और 15% ऊपर होता है तो 15 डेज का आपको सैलरी इंसेंटिव के तौर पे मिलने के लिए एक नियम बनाया गया था। और ये एग्रीमेंट में 11th बाइपार्टाइट और 8 जॉइंट नोट्स में ये शामिल था। फ्रेंड्स, अकॉर्डिंगली 31 मार्च 21 का जब रिजल्ट आया है, उसके हिसाब से Canara Bank is the first bank which has announced the PLI for their staff members. उन्होंने कहा कि for the financial year 2021, based on the financial results, bank has declared performance linked incentive for 15 days. As such, all the eligible employees, employees who are were on the rolls of the bank from 1st April 2020 to 31st March 21 are covered for payment of 15 days salary basic plus DA as performance linked incentive for the financial year 2021. Canara Bank ने अपने स्टाफ को 15 डेज की सैलरी का अनाउंसमेंट किया है, यानी कि वो स्टाफ जो 1 अप्रैल से लेके 20 से लेके 31 मार्च 21 तक इनरोल थे, उनको उनके परफॉर्मेंस के हिसाब से यानी कि बैंक के रिजल्ट के हिसाब से 15 डेज का सैलरी इंसेंटिव के तौर से दिया जाएगा, जिसमें basic pay plus DA include होगा। यानी कि Canara Bank ने अपने परफॉर्मेंस में शो किया है operating profit plus net profit both. Accordingly अगर कोई क्लर्क सब स्टाफ इनिशियल पे पे है तो उसको कितना, उसको लगभग आपको बता दें कि नौ हज़ार एक सौ अड़तालीस रुपये मिलेगा। अगर क्लरिकल स्टाफ है, इनिशियल बेसिक पे के हिसाब से ग्यारह हज़ार दो सौ तिरानवे रुपये मिलेगा और अगर ऑफिसर है और इनिशियल पे के हिसाब से उसे बाईस हज़ार सात सौ बारह रुपये मिलेंगे। यानी कि जो डी, आपका डीए है वो at the rate of twenty six point one eight calculate किया मैंने और बेसिक पे का फिफ्टीन डेज की सैलरी के हिसाब से आपका बेसिक पे का आधा हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, Canara Bank ने PLI scheme डिक्लेयर कर दिया है और अनाउंसमेंट कर दिया है, अकॉर्डिंगली उनके स्टाफ को ये इंसेंटिव जल्द से जल्द मिल जाएगा। हमारे कुछ व्यूअर्स हमेशा मेरे वीडियो के पास एक प्रश्न पूछते हो family pension के बारे में। फ्रेंड्स, family pension के बारे में कोई अपडेट अभी तक नहीं आ रहा है और जब तक ये अपडेट या अप्रूवल नहीं आता है तो मैं आपको मिसकम्युनिकेशन नहीं दे सकता। फ्रेंड्स, जैसे ही इसके बारे में कुछ भी खबर पता लगता है, क्योंकि अभी मिनिस्ट्री में इस बारे में रिस्ट्रक्चरिंग और अदर एमएसएमई सेक्टर के बारे में और जो कोविड की वजह से जो उनको इंसेंटिव देना है एमएसएमई सेक्टर को या जो पैकेज देना है रिस्ट्रक्चरिंग, उसके बारे में अभी वो बिजी हैं और family pension के बारे में कोई अपडेट नहीं आ पा रहा है। इसलिए और दूसरे कि स्टेट बैंक के साथियों को बताते हैं कि उनको 11th bipartite के तहत उनका पेंशन रिवाइज नहीं हुआ। हालांकि ये कुछ साथियों ने कंफर्म किया है कि उनको रिवाइज पेंशन मिलना शुरू हो गया है, बट एरियर्स मिल, मिल गया है, लेकिन रिवाइज पेंशन और कम्यूटेशन अभी तक नहीं मिला है। बैंक्स के द्वारा जो पता चल रहा है उससे दे आर अंडर प्रोसेस और शीघ्र से शीघ्र वो पेमेंट करेंगे, लेकिन किस टाइम करेंगे ये प्रेडिक्शन करना अथवा बैंक ने ऐसा कोई नियत समय नहीं बताया है। फ्रेंड्स, ऐसे में हमारा एक निवेदन है कि आप अपने कंसर्न पीपीओ ब्रांच से, कंसर्न रीजनल ऑफिस से जरूर संपर्क करें ताकि ये पता चल सके कि वहाँ किस प्रकार का व्यवधान है। थैंक यू फ्रेंड्स ये अपडेट के साथ, और अन्य बैंक के भी अपना PLI जल्दी ही डिक्लेयर करेंगे, चाहे वो पाँच दिन की सैलरी हो, चाहे टेन डेज की सैलरी हो, चाहे फिफ्टीन डेज की सैलरी हो। तो फ्रेंड्स, इसी अपडेट के साथ थैंक यू, अपना ध्यान रखिएगा। थैंक्स।